श्री गुरु हर राय का जन्म एक सौढ़ी परिवार में निहाल कौर और बाबा गुरदित्त के घर हुआ था। जब वे आठ वर्ष के थे तब उनके पिता का देहांत हो गया। सन 1640 में 10 साल की उम्र में गुरु हर राय ने दयाराम की बेटी माता किशन कौर, जिसे सुलखनी के नाम से भी जाना जाता है, से शादी की थी। गुरु हर राय सिख धर्म के दस गुरुओं में से सातवें गुरु थे। चौदह साल की आयु में वह सिख गुरु बन गए और निधन तक करीब सत्रह सालों तक सिखों का मार्गदर्शन किया। अपने तर्क से औरंगजेब की एक वक्त बोलती बंद कर दी थी। राम राय और हर कृष्ण, जिनमें से आठवें गुरु बने, उनके दो बच्चे थे। गुरु हर राय के बड़े भाई धीरमल को शाहजहां से मुफ्त भूमि अनुदान और मुगल संरक्षण सहित प्रोत्साहन और समर्थन मिला था। धीरमल ने अपने दादा छठे गुरु हरगोबिंद से अलग होकर एक वैकल्पिक सिख परंपरा स्थापित करने का प्रयास किया था। तब छठे गुरु ने धीरमल से असहमति जताई और हर राय को अपना उत्तराधिकारी नामित किया। हर राय गुरु हरगोबिंद के पोते थे। शुरुआती जीवन हर राय का जन्म 16 जनवरी 1630 को किरतपुर साहिब, वर्तमान में पंजाब का रूपनगर में हुआ था। 6 अक्टूबर सोलह को उसी स्थान पर उनका निधन हुआ था। गुरु हर राय सिख धर्म के दस गुरुओं में से सातवें थे। अपने दादा और छठे सिख नेता गुरु हरगोबिंद के निधन के बाद तीन मार्च सोलह को चौदह साल की उम्र में वह सिख गुरु बन गए। उन्होंने अपने निधन तक करीब सत्रह सालों तक सिखों का मार्गदर्शन किया था। अनोखी पोशाक पहनते थे। अपनी अनोखी पोशाक के लिए भी जाने जाते थे। गुरु हर राय हमेशा 101 चुन्नटों वाला चोगा पहनते थे। उनके गले में हमेशा मोतियों की माला होती थी। उनके कंधे पर सात रत्नों का एक बाजूबंद भी था। हर राय हमेशा रात के आखिरी बचे हुए प्रहर से पहले उठ जाते थे। उन्होंने सिखों को परमात्मा को याद करने की शिक्षा दी थी। गुरु हर राय और दारा शिकोह ऐसा माना जाता है कि गुरु हर राय ने मुगल बादशाह औरंगजेब के भाई दारा शिकोह का इलाज किया था, जब दारा शिकोह को जहर दिया गया था। दारा शिकोह की जान को बचाने के लिए एक दुर्लभ दवा की जरूरत थी और वह उपलब्ध नहीं थी। शाही हकीम को सूचित किया गया, जिसके बाद वह दवा उपलब्ध हुई। गुरुजी ने उन्हें इलाज के लिए दुर्लभ दवा दी, साथ ही एक मोती भी दिया।
जानकारी के मुताबिक गुरु हर राय ने दारा शिकोह को कई प्रकार की सहायता की थी, लेकिन औरंगजेब ने दारा शिकोह को गिरफ्तार कर मार डाला था। औरंगजेब ने 1660 में दारा शिकोह के साथ अपने संबंधों को समझाने के लिए गुरु हर राय को आमंत्रित भी किया था। हर राय ने बताई मदद करने की वजह। सिख परंपरा के अनुसार गुरु हर राय से पूछा गया कि वह मुगल राजकुमार दारा शिकोह की सहायता क्यों कर रहे थे, जिनके पूर्वजों ने सिखों और सिख गुरुओं पर अत्याचार किया था। गुरु हर राय ने कहा था, अगर कोई व्यक्ति एक हाथ से फूल तोड़ता है और दूसरे हाथ से देता है तो दोनों हाथों से एक ही सुगंध आती है। गुरु हर राय ने सिखों की सैन्य भावना को प्रोत्साहित करने का काम किया था। हालांकि वे कभी भी मुगल साम्राज्य के साथ किसी भी राजनीतिक संघर्ष में शामिल नहीं हुए, लेकिन उनकी शख्सियत का अपना प्रभाव था। गुरु हरराय साहिब ने लाहौर, सियालकोट, पठानकोट, सांबा, रामगढ़ एवं जम्मू एवं कश्मीर के विभिन्न क्षेत्रों का प्रवास भी किया। उन्होंने 360 मंजियों की स्थापना की। उन्होंने भ्रष्ट मसंद पद्धति सुधारने हेतु सुथरे शाह, साहिबा, संगतिये, मियां साहिब, भगत भगवान, भगत मल एवं जीत मल भगत जैसे पवित्र एवं आध्यात्मिक लोगों को मंजियों का प्रमुख नियुक्त किया। गुरु हरराय साहिब ने अपने गुरुपद काल के दौरान बहुत सी कठिनाइयों का सामना किया। भ्रष्ट मसंद, धीरमल एवं मिन्हास जैसों ने सिख पंथ के प्रसार में बाधाएं उत्पन्न की। शाहजहां की मृत्यु के बाद गैर मुस्लिमों के प्रति शासक और औरंगजेब का रुख और कड़ा हो गया। मुगल शासक औरंगजेब ने सत्ता संघर्ष की स्थितियों में गुरु हरराय साहिब जी द्वारा की गई दारा शिकोह की मदद को राजनैतिक बहाना बनाया। उसने गुरु साहिब पर बेबुनियाद आरोप लगाए। उन्हें दिल्ली में पेश होने का हुक्म दिया गया। गुरु हरराय साहिब जी के बदले राम राय जी दिल्ली गए। उन्होंने धीरमल एवं मिन्हास द्वारा सिख धर्म एवं गुरु घर के प्रति फैलाई गई भ्रांतियों को स्पष्ट करने का प्रयास किया। राम राय जी ने मुगल दरबार में गुरबाणी की त्रुटिपूर्ण व्याख्या की। उस समय की राजनैतिक परिस्थितियों एवं गुरु मर्यादा की दृष्टि से यह सब निंदनीय था। जब गुरु हरराय साहिब जी को इस घटना के बारे में बताया गया तो उन्होंने राम राय जी को तुरंत सिख पंथ से निष्कासित किया। इस घटना ने सिखों में देश के प्रति क्या कर्तव्य होने चाहिए, ऐसे भावों का संचार हुआ।
सिख इस घटना के बाद गुरु घर की परंपराओं के प्रति अनुशासित हो गए। इस प्रकार गुरु साहिब ने सिख धर्म के वास्तविक गुणों, जो कि गुरु ग्रंथ साहिब जी में दर्ज हैं, गुरु नानक देव जी द्वारा बनाए गए किसी भी प्रकार के नियमों में फेरबदल करने वालों के लिए एक कड़ा कानून बना दिया। अपने अंतिम समय को नजदीक देखते हुए उन्होंने अपने सबसे छोटे पुत्र गुरु हरकिशन जी को अष्टम नानक के रूप में स्थापित किया। कार्तिक वदी नौ, पांचवियों कार्तिक, विक्रम संवत 1718, 6 अक्टूबर 1661 में कीरतपुर साहिब में ज्योति जोत समा गए।